नमस्कार दोस्तों, the EMF school में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम Importance Of Electrical Energy के बारे में देखेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिए। और फ्रेंड्स, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे channel the EMF School को सब्सक्राइब कर कर राइट साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम Importance Of Electrical Energy के बारे में देखने वाले हैं। देखिए दोस्तों, महत्वपूर्ण जो हमारे electrical एनर्जी के बारे में है, हमें पता है कि आजकल बिना electrical एनर्जी से यानी बिना इलेक्ट्रिक से कुछ भी काम होते नहीं है। अगर आप इंडस्ट्री के काम देखेंगे, ये भी क्या हो चुके हैं, पूरे ऑटोमेटिक हो चुके हैं, जहाँ पर electrical एनर्जी की आवश्यकता हमें हमेशा पड़ती है। हमारे अगर कंस्ट्रक्शन वर्क हो गया है, वहाँ पर भी क्या होता है कि आजकल electrical एनर्जी से ही काम होता है, यूज़ होते हैं। हर जगह पे लाइट्स का सिस्टम होता है, हर जगह पर ही electrical एनर्जी का कंजम्पशन होता है। इंडस्ट्री हो चुका है, या कोई भी आप टीवी देख लीजिए, अगर आप रेडियो देख लीजिए, वो भी electrical एनर्जी ही यूज़ करते हैं। ठीक है, तो electrical एनर्जी का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस अभी हो चुका है। तो देखिए दोस्तों, electrical एनर्जी के महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंस, तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है कन्वीनियंट फॉर्म। अब ये कन्वीनियंट फॉर्म का मतलब क्या होता है? देखिए दोस्तों, कन्वीनियंट फॉर्म का मतलब क्या होता है, जैसे अगर आप इलेक्ट्रिक से अगर आप लाइट जलाएँगे, ठीक है दोस्तों, इलेक्ट्रिसिटी से अगर आप लाइट जलाएँगे, इलेक्ट्रिक से अगर आप बल्ब जलाएँगे या कोई भी लाइट जलाएँगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक एनर्जी किसमें कन्वर्ट हुई, लाइट एनर्जी में कन्वर्ट हुई। ठीक है दोस्तों, electrical एनर्जी किसमें कन्वर्ट हुई, लाइट एनर्जी में कन्वर्ट हुई। electrical एनर्जी किसमें कन्वर्ट हुई, लाइट एनर्जी में कन्वर्ट हुई। अगर आप समझिए उसे हीटर लगाएँगे, इलेक्ट्रिक अगर आपको हीटर में यूज़ करना है तो हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक एनर्जी को किसमें, जैसे हीटर में, हीटर में क्या होता है दोस्तों, इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होती है, हमारी हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है। ठीक है, इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होती है, हमारी हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है। और ऐसे बहुत सारे यूज़ होते हैं electrical एनर्जी का, जैसे मैकेनिकल एनर्जी में भी कन्वर्ट होती है। जैसे मोटर में क्या होता है कि हम electrical एनर्जी उसमें सप्लाई करते हैं और हमें क्या मिलता है, मैकेनिकल एनर्जी मिलती है। तो इस प्रकार क्या है दोस्तों, बहुत सारा electrical एनर्जी क्या होता है, कन्वीनियंट होती है, यानी किसी भी काम के लिए हम क्या कर सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे लाइट में, बल्ब में क्या होता है कि हमें लाइट एनर्जी मिलती है इलेक्ट्रिक एनर्जी से। इलेक्ट्रिक हीटर अगर यूज़ करेंगे तो हीट हमें मिलेगी, यानी इलेक्ट्रिक एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट होगी। जैसे आप मोटर यूज़ कर, देखेंगे, मोटर को लेंगे तो क्या होगा कि इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होती है, हमारी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों, क्योंकि हम इलेक्ट्रिक एनर्जी से कुछ भी एनर्जी बना सकते हैं, यानी उसको किसी भी एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसलिए हम क्या कहते हैं, electric energy it is very convenient form. तो इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या है, सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट फॉर्म में है, और इसी वजह से हम क्या कहते हैं, electrical energy is in convenient form. तो क्या है, बहुत ही कन्वीनियंट है, किसी भी एनर्जी में हम इसे चेंज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, किसी भी एनर्जी में हम चेंज कर सकते हैं। अब ये हमारा सेकंड पॉइंट है दोस्तों, ग्रेड कंट्रोल। अब ये ग्रेड कंट्रोल क्या पॉइंट है, देखिए दोस्तों, जैसे अगर आपको किसी मोटर को कंट्रोल करना है, जैसे आप एग्जांपल ले लीजिए हमारे फ़ैन का। हमारा फ़ैन होता है दोस्तों, हमारा फ़ैन होता है, ठीक है, ये हमारा फ़ैन है दोस्तों। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर electrical एनर्जी सप्लाई देते हैं, ठीक है। पर बीच में क्या लगाते हैं हम, यहाँ पर एक बीच में क्या लगाते हैं, एक हमारा रेगुलेटर लगाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हम क्या करते हैं, इसे रेगुलेट करते हैं हमारी फ़ैन की स्पीड। हम फ़ैन की स्पीड को बढ़ा भी सकते हैं, देखिए बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। किसी भी मोटर की स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हैं। इवन आप कोई भी बल्ब की इंटेंसिटी को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं एक रेगुलेटर की मदद से। अब ये रेगुलेटर होता है दोस्तों, ये रेगुलेटर है हमारा रेगुलेटर। हमने अल्टरनेटिंग करंट दे दिया, ठीक है, एसी सप्लाई दिया दोस्तों। तो क्या होगा कि हमारी जो रेगुलेटर है वो क्या कर सकता है कि हमारे फ़ैन की स्पीड को कम ज़्यादा कर सकता है, बढ़ा भी सकता है, कम भी कर सकता है। इसलिए हम क्या कहते कहते हैं दोस्तों, इसे इजी कंट्रोल कर सकते हैं, ना ही कम ज़्यादा कर सकता है। इवन आप इसको स्विच ऑन और स्विच ऑफ भी कर सकते हैं, किसी भी वक्त स्विच ऑन और स्विच ऑफ भी कर सकते हैं इलेक्ट्रिक एनर्जी को। लाइट के इंटेंसिटी को भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसलिए क्या है दोस्तों, हमारी electrical एनर्जी क्या है, बहुत ही ज़्यादा ग्रेट कंट्रोल है, यानी ये इजी कंट्रोल है, बहुत ही इजीली कंट्रोल हो जाती है हमारी electrical एनर्जी, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा सेकंड पॉइंट था। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पर। अब देखिए हमारा नेक्स्ट पॉइंट है फ्लेक्सिबल। अब हम electrical एनर्जी को फ्लेक्सिबल क्यों कहते हैं? क्योंकि हमें पता है कि इलेक्ट्रिक एनर्जी जो होता है वो जनरेटिंग स्टेशन में बनता है, जिसे हम पावर प्लांट कहते हैं। तो क्या होता है, पावर प्लांट में क्या होता है, हमारी एनर्जी, इलेक्ट्रिक एनर्जी जनरेट होती है, पर हम पावर प्लांट से बहुत दूर रहते हैं, या पास में भी रह सकते हैं या दूर भी रह सकते हैं। पर क्या होता है कि हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वहाँ से हमारे घर पर या किसी इंडस्ट्री में, ऐसे मान लीजिए ये हमारी इंडस्ट्री है या हमारा होम है, हाउस डोमेस्टिक है, डोमेस्टिक पर्पज़ है, तो यहाँ पर क्या होती है, एनर्जी क्या हो जाती है, आर वाई बी, मान लिया थ्री फेज़ का सप्लाई है, तो यहाँ पर क्या होता है, हमारे पास क्या हो जाता है, वो एनर्जी आ जाती है। अब वो एनर्जी आ जाती है क्योंकि दोस्तों देखिए फ्लेक्सिबल बहुत है, ये कहाँ पर है, बहुत दूर है, पावर प्लांट मान लीजिए आप बहुत दूर है और आपकी इंडस्ट्री और डोमेस्टिक जो हमारे हाउस होल्ड है वो बहुत दूर है। पर क्या होता है कि जो हमारे तार होते हैं जिसे हम कंडक्टर्स कहते हैं, उसके मदद से क्या होता है कि वो electrical एनर्जी जो होती है वहाँ से ट्रांसफॉर्म हो सकती है। वहाँ से क्या हो सकती है, फ्लेक्सिबली क्या हो सकती है, यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह पर क्या हो सकती है, ट्रांसपोर्ट हो सकती है। इसलिए हम क्या कहते हैं, इसे फ्लेक्सिबल कहते हैं। फ्लेक्सिबल का मतलब होता है कि वो कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यानी कहीं भी जा सकता है दोस्तों, ठीक है। तो इसका मतलब होता है कि फ्लेक्सिबल है, इलेक्ट्रिक एनर्जी बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, वो एक जगह से दूसरी जगह ईजिली ट्रांसपोर्ट हो सकती है with the help of conductor, ठीक है दोस्तों।
जैसे हमें पता है दोस्तों कि पावर प्लांट में एनर्जी बनती है और कंडक्टर की मदद से, ये कंडक्टर है दोस्तों हमारे, कंडक्टर के मदद से क्या होती है कि ये जो हमारी एनर्जी होती है कंडक्टर की मदद से वो क्या होती है, वो हमें मिलती है। कंडक्टर का मतलब होता है तार हो सकता है कोई भी कोई भी कॉपर की वाइंड तार हो सकते हैं या इलेक्ट्रिक वायर हो सकते हैं, उसकी मदद से क्या होता है हमारे यहाँ पर वो ईजिली पहुँच जाती है, इसलिए हम क्या कहते हैं इसे फ्लेक्सिबल कहते हैं। इलेक्ट्रिक एनर्जी बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होती है। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है चीप। ये बहुत सस्ती भी होती है। जैसे देखिए दोस्तों, ये चीप का पॉइंट क्या है मैं आपको बताता हूँ। चीप का मतलब होता है कि यह सस्ती, ना कि ख़राब। ठीक है दोस्तों, ये चीप का मतलब है सस्ती। अब क्या है देखिए, जैसे मान लेते हैं थर्मल पावर प्लांट। ठीक है, थर्मल पावर प्लांट में क्या होता है कि कोल से क्या होती है, केम कोल की जो केमिकल एनर्जी होती है, ठीक है, कोल की जो केमिकल एनर्जी होती है उससे हम क्या बनाते हैं, उससे हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी कन्वर्ट करते हैं। Electrical Energy में ट्रांसफॉर्म कर देते हैं कोल की केमिकल एनर्जी को। ठीक है, कोल की केमिकल एनर्जी को हम इलेक्ट्रिक एनर्जी में ट्रांसफॉर्म कर देते हैं। अब आपको पता है कि कोल के रेट बहुत कम होते हैं एज़ कंपेयर टू जैसे हम पेट्रोल डीजल में अगर हम आ, कोई यूज़ करते हैं, जैसे पेट्रोल डीजल का अगर आप देखेंगे तो उसके जो रेट्स होते हैं बहुत ज़्यादा होते हैं, पर उसी वक्त कोल और जो हमारे इस प्रकार के ये होते हैं फ्यूल होते हैं, कोल के जो रिलेटेड जो फ्यूल होते हैं, उसमें क्या होता है कि उसकी जो कॉस्ट होती है वो बहुत कम होती है। और इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो डोमेस्टिक यूज़, इंडस्ट्रियल यूज़ और हाउस होल्ड यूज़ में क्या होता है कि हमें बहुत ही कम दर में क्या मिल जाती है, इलेक्ट्रिक एनर्जी मिल जाती है। अगर उसी दर को अगर हम डीजल या पेट्रोल से बनाएंगे तो हमें वो उसका जो कॉस्ट होगा वो सबसे ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसलिए क्या है कि इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या है हमारी बहुत ही चीप है और ये बहुत ही ईजिली हमें सस्ते में मिल सकती है। ठीक है दोस्तों, और दूसरे फॉर्म की जो एनर्जी होती है जैसे पेट्रोल डीजल गाड़ी गाड़ी होती है, इसलिए क्या कह सकते हैं हम कि ये बहुत चीप है। ठीक है दोस्तों, ये बहुत चीप है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट पे देखिए दोस्तों, क्लीन। अब ये क्लीनलीनेस का मतलब क्या है, देखिए हमें पता है दोस्तों क्लीन का मतलब, जैसे आप मान लीजिए कोई अगर आप गाड़ी पेट्रोल डीजल की यूज़ कर रहे हैं तो क्या होगा, वो एग्जॉस्ट से धुआं छोड़ेगा। ठीक है, एग्जॉस्ट से क्या करेगा, धुआं छोड़ेगा। ये हमारा नेक्स्ट पॉइंट है क्लीननेस का। अगर आप पेट्रोल या डीजल की गाड़ी यूज़ करेंगे, डीजल की गाड़ी यूज़ करेंगे तो वो क्या करेगा, स्मोक जनरेट करेगा, एग्जॉस्ट में से धुआं निकलेगा। पर उसी वक्त क्या होता है, हमारी इलेक्ट्रिक एनर्जी, जैसे आप मान लीजिए थर्मल पावर प्लांट, जब थर्मल पावर प्लांट में जो धुआं होता है जो चिमनी से निकलता है, उसे क्या करते हैं हम एक जगह ही, यानी एक एक जगह पर ही क्या करते हैं, उस धुएं को छोड़ते हैं ऊपर में। ठीक है, ऊपर में क्या करते हैं, उसी एक ही जगह पर वो धुएं को छोड़ते हैं। तो उसके वजह से क्या होता है, जो भी पोल्यूशन होता है वो एक जगह पर होता है, हर जगह पर पोल्यूशन नहीं होता है। जैसे अगर आप गाड़ी चलाएंगे, या आप मान लीजिए पेट्रोल डीजल की आप गाड़ी चलाएंगे, तो क्या होगा कि उसका जो एग्जॉस्ट का जो धुआं होगा वो चलते जाएगा, यानी हर जगह पे वो इवनली स्प्रेड होगा। पर इलेक्ट्रिक एनर्जी में जो थर्मल पावर प्लांट का आप लेंगे तो चिमनी में से जो धुआं निकलता है, जो हार्मफुल जो गैसेस निकलती है वो एक जगह पर, बर्निंग की जो गैसेस होती है वो एक जगह पर क्या कर देते हैं हम उसे डंप कर देते हैं, एक जगह पर हम क्या कर देते हैं उसे छोड़ देते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमें हर जगह पे पोल्यूशन नहीं होता है, सिर्फ एक जगह पे पोल्यूशन होता है। पोल्यूशन होता है पर एक ही जगह पर पोल्यूशन होता है, पर रिलेटिवली बहुत ही कम पोल्यूशन होता है। इसलिए हम क्या कहते हैं electric energy is very clean energy. ठीक है, मेरा नेक्स्ट पॉइंट है, ठीक है दोस्तों, ये हमारा था क्लीननेस के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है हाई इफिशिएंसी। अब देखिए हाई इफिशिएंसी का मतलब होता है, जैसे हमें पता है कि पावर प्लांट बहुत दूर होते हैं, जैसे आप मान लीजिए पावर प्लांट बहुत दूर होते हैं, पर हम क्या करते हैं कंडक्टर की मदद से क्या कर देते हैं इन एनर्जी को पावर प्लांट से लेके हमारे domestic use, domestic use, industrial use, corporate use, हर जगह पे क्या कर देते हैं हम इस एनर्जी को क्या कर देते हैं सप्लाई कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, इस एनर्जी को सप्लाई कर देते हैं। अब ये जो होता है ये एनर्जी जो सप्लाई होती है बहुत ही चीप में होती है और बहुत ही इफिशिएंट होती है। जैसे आप मान लीजिए अगर आपने यहाँ पर हंड्रेड परसेंट की एनर्जी भेजी है तो आपको यहाँ पर कितना 96 से लेकर 98 परसेंट तक, मान लीजिए लेकर 98 परसेंट तक आपको एनर्जी वो ही मिल रही है। ठीक है, आपको यही एनर्जी मिल रही है, तो इसकी इफिशिएंसी बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है दोस्तों, और उसी कंडीशन में अगर आप दूसरे फॉर्म में देखेंगे, दूसरी एनर्जी को देखेंगे तो क्या मिल जाता है हमें, उतनी एनर्जी हमें आउटपुट में नहीं मिलती है। इसमें आउटपुट और इनपुट में क्या होता है कि बहुत ही कम डिफरेंस होता है, इसलिए हम क्या कहते हैं इसको हाई इफिशिएंसी कहते हैं, क्योंकि जो ट्रांसमिशन में बहुत ही कम लॉसेस होते हैं उसकी वजह से क्या होता है दोस्तों, हमें बहुत ही अच्छी और बहुत ही हाई इफिशिएंसी की हमें एनर्जी मिलती है। दोस्तों इस वीडियो में हमने छः पॉइंट कंसिडर किए, जैसे convenient form, grid control, flexible, cheap, clean और हाई इफिशिएंसी। तो इस वीडियो में हमने Importance Of Electrical Energy के बारे में पढ़ा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।